एक super soft और super flexible material जिसमें bullet proof material की सारी qualities हैं और ये extract किया जाता है मकडियों से यानि spiders से जी हाँ आज की वीडियो में हम बात करेंगे spider silk के बारे में Hello everyone मैं हूर उपिंदर और ये हैं इंडिया का सबसे पहला हिंदी में fashion and styling channel हमारी वीडियो को like और share जरूर कीजिएगा और ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा सबसे पहले spider silk होता क्या है? spider silk वो रेशा होता है जो spider use करता है अपना जाला बनाने के लिए और एक बहुत interesting fact है कि एक single मकडी जो है वो different type की silks produce कर सकती है प्रोटेक्ट कर रही है या उसने एक जगह से दूसरी जगह ट्रावल करना है अपने वेब के थ्रूँ तो डिपेंड करता है कौन सा process है उसके according एक single spider काफी type के silk produce कर सकता है इसकी properties क्या के है? Kevlaric material होता है जो bulletproof clothing में यूज किया जाता है यह उससे भी है कि steel से भी strong है इसके साथ साथ यह बहुत जादा flexible भी है और soft भी है यह अपने size से काफी गुना जादा stretch हो सकता है और इस silk का जो structure होता है वो इतना घहना और इतना flexible और strong होता है कि वो bulletproof properties जो उसकी है वो काफी अच्छी है दुनिया भर में इस material पर इतनी research चल रही है इतने सालों से वो इस लिए कि सिरफ textiles में नहीं इस material का use बहुत सारी fields में है अच्छी medical engineering में काफी time से use भी हो रहा है जो हमारे muscle के ligaments वगरा होते हैं उनको replace करने में यह use होता है क्योंकि हमारी body से foreign material समझ के reject नहीं करती है मारी body से accept कर लेती है तो यह बहुत अच्छा material जो medical engineering में अभी तक use हो रहा है इसके अलावा यह clothing में यूज हो सकता है sports material में यूज हो सकता है इसकी flexibility बहुत अच्छी है body armors में यूज हो सकता है इसके अलावा automobile industry में भी यूज हो रहा है तो इसके जो uses है ना वो तो countless है almost countless है इसके uses अब सबसे बड़ा question यह है कि अगर यह इतनी ही qualities इस material में तो यह market में available क्यू नहीं अभी तक वो इसलिए क्यूंकि इसको जो produce करने का प्रोसेस है उसकी management में काफी खर्चा हो जाता है काफी resources चेही होते हैं उसके लिए इसके साथ कॉप अप करने के लिए दुनिया भर के जो researchers उन्होंने काफी तरीके ढूने उनमें से बहुत इंट्रेस्टिंग तरीका है कि इस सिल्क को सिल्क वां की सिल्क की साथ मिला के एक खास कॉलिटी की उंदा सिल्क प्रोड्यूस की जाए और आटिफिशल स्पाइडर्स सिल्क क्रियेट करने में भी काफी efforts डाले जा रहे हैं इंटर्नाशनल फे बेर इंडियन लेवल पे भी इस पे काफी researchers काम कर रहे हैं तो जैसे ही यह material मासश्प्रोडूस होना शुरू हो जाएगा तो टेकली इंडस्टिरि में लाइम, ऐन्से अन्थे काफी स Allah आँव अड़ूस्टिर्ई độ Thank you!